प्रिय किसान भाइयों, अन्नदाताओं, आज मैं आपको एक ऐसे फसल के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे हमारे नौजवान भाई जानते ही नहीं होंगे, क्योंकि वो फसल एक तरह से लुप्त होने जा रही है, जिसका नाम है कोदो। तो कोदो की खेती के बारे में तो मैं इस समय आपसे बात नहीं करूँगा। इस समय तो केवल कोदो से फ़ायदा क्या है, खाने से स्वास्थ्य के लिए कितना लाभकर है, मुख्य रूप से मैं इसी पर बात करूँगा। लेकिन जो बहुत दिनों से छोड़ दिया गया है उसे पुनः बोना चाहिए, उसका लाभ उठाना चाहिए। ये प्रजाति नष्ट होने के कगार पर हो गई है। कोदो के खाने के बहुत से लाभ हैं। कोदो को कोदरो भी कहते हैं, धान घास भी कहते हैं और अंग्रेजी में इसे राइस ग्रास कहते हैं। कोदो का बीज लाल रंग का होता है, बैंगनी लाल रंग का, और इसका बीज छिलका हटाने पर ये चावल बनाता है। इसका चावल सफ़ेद रंग का होता है। कोदो का स्वाद मीठा, कड़वा और तीखा होता है। बहुत कम लोगों को ये पता है कि कोदो एक बहुत लाभकारी घास है, फसल है। इससे घेंघा रोग, रूसी की समस्या, पेट से संबंधित बीमारी और बवासीर आदि में कोदो बहुत ही लाभ पहुंचाता है। ये मल मूत्र के विकार, कफ पित्त दोष को भी दूर करता है। इस वार्ता में मैं कोदो से होने वाले लाभ के बारे में आपसे बात करूंगा। कोदो का वानस्पतिक नाम, वैज्ञानिक नाम पास्पोलम एस्कॉर्बिकुलेटम। फिर से एक बार सुन लीजिए, पास्पोलम एस्कॉर्बिकुलेटम इसका वैज्ञानिक नाम है। भारत में इसे मुख्य रूप से कोदो ही कहा जाता है। अन्य भाषाओं में बहुत सारे इसके नाम हैं। अब संस्कृत संस्कृत में से कोद्रव, अकोट, दुष, उद्दाल आदि नामों से पुकारा जाता है। कोदों में विटामिन बहुत सारे होते हैं, अमीनो एसिड्स होते हैं, जैसे नियासिन है, रिबोफ्लेविन है, थायमीन है, कैरोटीन है। इसमें आयरन पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है, फास्फोरस पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, इसमें खनिज पाया जाता है, जिसमें फास्फोरस, कैल्शियम और लोहा प्रमुख है। इसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, फाइबर होता है। फाइबर अधिक होने से ये मोटापे को कम करता है। कोद, कोदों की ज़रूरत के हिसाब से इसके दाने, बीज और पंचांग का प्रयोग करते हैं। अब इसके खाने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं किसान भाइयों, ये मैं आपको क्रम से बता रहा हूँ। रक्त को शुद्ध करने के लिए और इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ये काफ़ी अच्छा माना जाता है। मधुमेह और कब्ज को ठीक करने में मदद करता है। कोदा, कोदों का सेवन करने से अच्छी नींद भी आती है। ये अस्थिमज्जा के कुशल कामकाज में और अस्थमा के में और गुर्दे की समस्याओं में काफ़ी लाभ पहुंचाता है। किसान भाइयों, अस्थिमज्जा मैं आपको कैसे समझाऊं, जो मांसाहारी बंधु होंगे वो जब मांस खाते हैं तो हड्डी को चूसते हैं। हड्डी के अंदर जो पदार्थ होता है उसे अस्थिमज्जा कहते हैं। और आप जानते हैं कि हमारे शरीर का खून वहीं बनता है। तो कोदो का चावल खाने से अस्थिमज्जा मजबूत होती है।
कोदो खाने से प्रोस्टेट जो अधिक उम्र में प्रोस्टेट की बीमारी हो जाती है, रक्त कैंसर और आंत, थायराइड, गला और अग्नाशय और यकृत का कैंसर भी इससे ठीक होता है, इसकी मदद से नहीं होता है खाने से। कोदों में बहुत अच्छा पोषक तत्व होता है, जो बच्चों के लिए एक अच्छा भोजन है। इसमें विटामिन और खनिज पदार्थ प्रचुर मात्रा में होते हैं। यह पाचन के लिए भी अच्छा होता है। कोदो मिलेट में उच्च एंटीऑक्सीडेंट की गतिविधि होती है। यह रक्त में शर्करा और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बनाए रखता है। खेल में भाग लेने वाले, दौड़ में भाग लेने वाले खिलाड़ियों के लिए यह अच्छी ऊर्जा प्रदान करता है। यदि कोदो के भात को या कोदो को दूसरे दालों जैसे चना और लोबिया के साथ पकाएँ तो इसमें बहुत अधिक पोषक तत्व मिल जाता है। कोदो में उच्च फाइबर होने के कारण यह वज़न को कम करने के लिए अच्छा होता है, मोटापा कम करने में सहायक होता है। लंबे समय तक बीमारियों के रहने के बाद राहत पाने के लिए, सूजन को कम करने के लिए यह एक अच्छा भोजन है। कोदो के खाने से जड़ों, जोड़ों की सूजन, अनियमित पीरियड्स, जो माताओं में पीरियड्स होते हैं वो पीरियड्स नियमित हो जाते हैं। मधुमेह की बीमारी ठीक हो जाती है। जिन लोगों के आँख की नसें कमज़ोर होती हैं, उन महिलाओं के लिए ये भोजन काफ़ी लाभकर होता है। कोदों का आटा सूखने पर किया जाता है। यह उन मधुमेह रोगियों के लिए भी सहायक है जो पैरों में चोट लग जाने से उसमें गैंग्रीन हो जाता है। किसान भाइयों, आप सुने होंगे जिनमें रक्त शर्करा अधिक होता है और उनके पैर में अगर चोट वोट लग जाती है तो अधिक शुगर की वजह से पैर नीचे से सड़ने लगता है, गलने लगता है। ऐसे मरीजों के लिए भी कोदो का भोजन काफ़ी लाभ करता है और गैंग्रीन नहीं होने देता है।
डेंगू, टाइफाइड या वायरल बुखार से पीड़ित और कमज़ोर हो गए व्यक्तियों के लिए कोदो बहुत ही लाभकर है। कोदो के पंचांग को जलाकर भस्म बनाकर, भस्म में जल मिलाकर सिर पर लेप करने से रूसी की समस्या समस्या हल हो जाती है। यानी कोदो का पूरा पौधा लेकर और उसको जला लें, उसका भस्म बना लें और उसमें पानी मिलाकर जिन लोगों के सिर में अधिक रूसी हो गई हो, यदि लगा लें तो ये इससे रूसी समाप्त हो जाती है। कोदो के बीजों का भस्म बनाकर एक से दो ग्राम भस्म में शहद मिलाकर सेवन करने से सांसों के रोग में और खांसी में लाभ होता है। दही के साथ कोदो का चावल खाने से पेट का दर्द ठीक हो जाता है। कोदो का खीर बनाकर खाने से भी पेट का दर्द ठीक हो जाता है। कोदो का चावल पका लें, पके हुए चावल में नींबू मिलाकर यदि आप खाते हैं तो बवासीर में लाभ होता है। किसी चिकित्सक के परामर्श से कोदो का चावल खाने से डायबिटीज़ में फ़ायदा पहुँचता है। कोदो के आटा से रोटी पत्तेदार सब्जियों के साथ सेवन करने से लकवा में लाभ मिलता है। नियमित रूप से कोदो मिलेट से बने आहार दही के साथ केवल सेवन करने से <clears throat> sinus में तुरंत लाभ होता है। कोदो को पीसकर फोड़े पर पट्टी बांधें, इससे फोड़ा पककर फूट जाता है और आराम मिलता है। बेसन तथा हल्दी के साथ कोदो के चूर्ण को मिलाकर त्वचा पर लगाने से त्वचा की सुंदरता बढ़ती है। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ कोदो के इतने लाभ सुनकर अगले जून जुलाई में आप कोदो की खेती करेंगे और कोदो से लाभ उठाएँगे। बहुत बहुत धन्यवाद।